मान लो हमारे पास इस तरीके से एक रॉड है और ये एक यूनिफॉर्म रॉड है, तो इसके सेंटर पे से हमारे पास इस तरीके से लगता है नीचे की तरफ फोर्स एम जी। लेकिन क्या ये रॉड नीचे आ रही है? नहीं आ रही है, तो इसके ऊपर कुछ नॉर्मल रिएक्शन ऊपर लगी होगी और हमारे पास यहाँ पर इस तरीके से दो पॉइंट्स है जहाँ पर से नॉर्मल रिएक्शन इस तरीके से लग सकती है। इन दो पॉइंट्स के नाम रख देते हैं, this is A, this is B. क्या इन दोनों पे नॉर्मल रिएक्शन बराबर लगेगी? देख के मुझे ऐसा फील हो रहा है नहीं लगेगी। लेट्स से यहाँ से हमारे पास नॉर्मल रिएक्शन लगती है एन वन, यहाँ से हमारे पास नॉर्मल रिएक्शन लगती है एन टू। अब यहाँ पर equilibrium के लिए नेट फोर्स ज़ीरो होना ज़रूरी है, तो हमारे पास F net has to be zero for equilibrium. तो मैं यहाँ पर इसे क्या लिख सकता हूँ, N one plus N two is equal to M G. ये मेरे पास एक इक्वेशन आ गई एंड दैट्स इट. सिर्फ फोर्सेस बैलेंस करूँगा तो मैं इसके आगे नहीं बढ़ सकता। लेकिन एन वन और एन टू की कोई फिक्स वैल्यू होगी, ये हम जानते हैं। क्या आप फील कर पा रहे हो एन वन और एन टू में कौन सी वैल्यू बड़ी होगी? तो देखो एक काम करो, अगर मैं इसको यहाँ पर सरका देता तब मुझे सिमेट्रिक केस दिखता, मैं बोलता एन वन और एन टू की वैल्यू बराबर आती। और मैं इसको अगर इसके पास सरकाता हूँ, मैं पास सरकाता हूँ, एकदम यहाँ तक ले आऊँ, तो मैं बोल दूंगा यहाँ पर जो एन वन लग रहा है यार एक्चुअली इसके ऊपर ज़्यादा वजन आ रहा होगा, ऑलमोस्ट एम जी के बराबर हो जाएगा, ऐसा हम फील कर सकते हैं। इस पर्टिकुलर केस में मुझे देख करके महसूस हो रहा है कि एन वन की वैल्यू ज़्यादा आने वाली है क्योंकि वो एम जी के ज़्यादा करीब है। लेकिन इसकी कैलकुलेशंस किस तरीके से की जाए, तो देखो पहले तो हमें कुछ यहाँ पर डायमेंशंस की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे ये वाली लेंथ है लेट्स से फाइव मीटर और ये वाली लेंथ है उसकी डबल टेन मीटर। ऑलराइट, हमारे पास equilibrium है। equilibrium का मतलब हुआ कि हमारे पास नेट फोर्स तो ज़ीरो है ही सही, साथ में हमारे पास नेट टॉर्क वेक्टर है ना, उसकी वैल्यू भी ज़ीरो होनी चाहिए क्योंकि ये घूम भी रहा है, इसका अल्फ़ा की वैल्यू ज़ीरो है, ये घूम नहीं रहा है। तो अब टॉर्क किस तरीके से कैलकुलेट करें? टॉर्क एक्चुअली होता है किसी एक्सिस के अबाउट, है ना, और हम टॉर्क की वैल्यू क्या लिखते हैं, torque is equal to F perpendicular into distance या फिर एफ इंटू डिस्टेंस परपेंडिकुलर। लेकिन ये जो आर परपेंडिकुलर या जो फोर्स परपेंडिकुलर होता है ये कहाँ से होता है? हमारे पास कोई एक्सिस तो होना चाहिए। अब ये रॉड घूम ही नहीं रही है तो मैं किसको एक्सिस मानूं? तो एक्चुअली आप यहाँ पे किसी भी चीज़ को एक्सिस मान सकते हो। लेट्स से अगर मैं इसको मान लूँ कि एक्सिस ये है, एक्सिस ये का मतलब ये रॉड इस तरीके से रखिए ना, उसके पॉइंट से यहाँ से एक एक्सिस पास हो रहा है, ये रॉड इस तरीके से घूम सकती थी। यानी अगर यहाँ पर एक्सिस बोल रहा हूँ तो ये रॉड घूम के इस तरीके से आ जाती। लेकिन हम जानते हैं कि ये रॉड घूम नहीं रही है, यानी कि इस एक्सिस के अबाउट टॉर्क की वैल्यू ज़ीरो आनी चाहिए। या फिर आप इस पॉइंट को अगर एक्सिस ले लेते हो तो अब ये रॉड ऐसे थी, फिर थोड़ी देर बाद घूमती तो ये इस तरीके से घूम सकती थी, लेकिन हम जानते हैं कि ये घूम नहीं रही है तो इसके अबाउट भी टॉर्क की वैल्यू ज़ीरो आएगी। या फिर आप सेंटर ऑफ मास के अबाउट ले लो, अगर ये रॉड को घूमना होता सेंटर ऑफ मास के अबाउट तो ये इस तरीके से घूमती, लेकिन ये घूम नहीं रही है, यानी यहाँ के अबाउट भी टॉर्क की वैल्यू ज़ीरो होगी। आप किसी भी पॉइंट को एक्सिस मान सकते हो और उसके अबाउट टॉर्क आपको ज़ीरो करना है। सवाल उठता है इनमें से किस पॉइंट को मैं एक्सिस मान के टॉर्क जीरो करूँ? देखो, जिससे मेरी कैलकुलेशन आसान हो जाएंगी वो मैं सॉल्व करना शुरू कर दूंगा, उसके हिसाब से मैं एक्सिस मानूंगा। लेट्स से अगर मुझसे क्वेश्चन में पूछा जाता कि सिर्फ एन टू की वैल्यू मुझे पता करनी है, एन वन मुझे नहीं पता करना है, उस केस में मैं क्या करता, क्या मैं एन टू को एक्सिस मान लेता? अगर मैं एन टू को एक्सिस मानता तो यहाँ से देखो एम जी के कारण फोर्स इधर है, ये हमारा आर वन हो जाता है, ये हमारा फोर्स लगता है, ये देखो दोनों परपेंडिकुलर हैं तो इसके कारण इस दिशा में टॉर्क आता, और ये एन वन इस तरफ ऊपर की तरफ लग रहा है, अगेन ये परपेंडिकुलर है तो इसके कारण उस तरफ टॉर्क आता, दोनों के टॉर्क का मैग्नीट्यूड बराबर होता तो हम बोलते हैं ओके इस पर नेट टॉर्क जीरो हो गया, ये घूमेगा नहीं। लेकिन यहाँ पर अगर मैं इसके अबाउट बैलेंस करता हूँ तो यहाँ पर मेरे एन टू का तो कोई यूज़ ही नहीं हुआ, एन वन और एम जी का यूज़ हो गया, तो इससे मैं एन टू डायरेक्टली नहीं पता कर सकता। अगर मुझे एन टू पता करना है तो मेरे लिए यहाँ पर बैठ करके, क्योंकि मैं एन वन को कैलकुलेट नहीं करना चाहता हूँ, तो मैं इस पॉइंट के अबाउट टॉर्क को बैलेंस करा दूंगा। क्योंकि एन वन इसी पॉइंट पर लग रहा है तो इस एन वन के कारण कोई टॉर्क नहीं होगा, तो मैं बोल सकता हूँ एम जी के कारण नीचे की तरफ फोर्स है तो ऐसे टॉर्क होगा, इस एन टू के कारण ऊपर फोर्स है तो ऐसे टॉर्क होगा, दोनों टॉर्क का मैग्नीट्यूड बराबर होना चाहिए। तो इसको मैं लिख दूंगा टॉर्क बैलेंस बैलेंस एट ए, उससे मुझे मिल जाता है एम जी मल्टीप्लाइड बाय, देखो ये एम जी फोर्स लग रहा है पाँच मीटर की दूरी पर, M G into five should be equal to, ये वाला फोर्स देखो इस तरफ टॉर्क दे रहा है, ये वाला फोर्स ऊपर की तरफ टॉर्क दे रहा है, है ना, तो ये हमारे पास हो जाता है N two into fifteen metre. तो मैं लिखूंगा एन टू इंटू फिफ्टीन, यहाँ पर मेरे पास सीधे आ जाता है N two is equal to M G divided by three. Directly मेरे पास एन टू का आंसर आ गया। सिमिलरली मैं एन वन भी कैलकुलेट कर सकता हूँ। अगर मुझे एन वन कैलकुलेट करना है तो इस पॉइंट के अबाउट मुझे टॉर्क को बैलेंस करना चाहिए। यहाँ से अगर मैं टॉर्क बैलेंस करना चाहूँगा तो मेरे को देखो क्या मिलता है, M G into ten should be equal to N one into fifteen. M G into ten should be equal to N one into fifteen. यहाँ से एन वन की वैल्यू कितनी आ जाती है, N one is equal to two M G by three, है ना। ये मुझे मिल जाता है N one is equal to two M G divided by three. या फिर एन वन को पता करने के लिए मैं यहाँ पर एन टू की वैल्यू अगर रख देता एम जी डिवाइडेड बाई थ्री तो भी मुझे मिल जाता है N one is equal to two M G by three. तो इस तरीके से हम क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। इसके कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं। A uniform ladder of length L rests against a frictionless wall. The floor is rough and the coefficient of static friction between the floor and the ladder is mu. तो यहाँ पर हमारे पास स्मूथ है और यहाँ पर हमारे पास कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन की वैल्यू है mu. When the ladder is positioned at angle theta as shown in the figure, it is just about to slip. Just about to slip मतलब फ्रिक्शन के कारण इस पर कुछ इस तरीके से, इस तरीके से जो भी फोर्सेस लग रहे थे, अभी डायरेक्शन मैं नहीं बताऊंगा, वो एकदम बस उससे थोड़ा सा भी अगर कम होता तो ये स्लिप कर जाती। मतलब अपने को लिमिटिंग केस लेना है, यानी हमें फ्रिक्शन की वो पॉसिबल वैल्यू लेनी है जो मैक्सिमम लग सकती थी, राइट। ठीक है, वैसे फ्रिक्शन सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स होता है, जितना मैक्सिमम लग सकता है उतना ज़रूरी नहीं है कि वो हमेशा लगे। इस पर्टिकुलर केस में हमें मैक्सिमम वैल्यू का यूज़ करना है। What is angle theta? Theta और म्यू के बीच में हमें कुछ रिलेशन निकालना है। तो देखो इसको सॉल्व किस तरीके से किया जाएगा। पहली बात तो यहाँ पर फोर्सेस कौन-कौन से लग रहे हैं उनको हम ड्रॉ कर लेते हैं। ये एक हमारे पास uniform ladder of length L है। यूनिफॉर्म का मतलब इसके ऊपर जो एम जी लगा होगा वो एकदम सेंटर में इस तरीके से लगा होगा एम जी। ओके, यहाँ पर हमारे पास नॉर्मल रिएक्शन किस दिशा में होगी? देखो नॉर्मल रिएक्शन तो नॉर्मल ही लगती है, तो इसको मैं लेट्स से बोल देता हूँ this is N one. Similarly हमारे पास यहाँ पर एक नॉर्मल रिएक्शन लगी होगी ऊपर की तरफ, जो हो जाएगी हमारे पास एन टू। ओके, यहाँ पर कोई फ्रिक्शन नहीं लग सकता इधर या इधर। यहाँ पर कोई ना कोई फ्रिक्शन लगा होगा, और फ्रिक्शन लगा होगा तो किस तरीके से लगा होगा, क्या उसका आप डायरेक्शन गेस कर सकते हो? देखो अगर ये रॉड रुकी हुई है, मूव नहीं कर रही है, तो इसके ऊपर हर डायरेक्शन में फोर्स, नेट फोर्स की वैल्यू जीरो होनी चाहिए। अगर मैं इसके एक्स डायरेक्शन के फोर्सेस की वैल्यू देखूँ तो अभी इसके ऊपर इस तरफ एन वन लग रहा है, तो अगर हमें इसको स्टेबल रखना है equilibrium में तो फ्रिक्शन इस तरफ ही लगना पड़ेगा ताकि एन वन और फ्रिक्शन की वैल्यू बराबर हो जाए। फोर्स एक्स की वैल्यू ज़ीरो हमें करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर मैं ड्रॉ करूँगा, फ्रिक्शन का मुझे डायरेक्शन मिल गया कि फ्रिक्शन इस तरफ लगा होगा। ऑलराइट, तो अब आप बताओ फ्रिक्शन की जो वैल्यू है वो हमें मैक्सिमम लेनी है, यानी कि म्यू टाइम्स एन टू हो जाएगी हमारे फ्रिक्शन की वैल्यू। अब आपको क्या करना है, दूसरी इक्वेशन आपको मिलने वाली है टॉर्क बैलेंस है। टॉर्क आप किस जगह पर बैलेंस करोगे? इस पॉइंट के अबाउट भी टॉर्क बैलेंस कर सकते हो, इस पॉइंट के अबाउट भी टॉर्क बैलेंस कर सकते हो, इस पॉइंट के अबाउट भी, इस पॉइंट के अबाउट भी, किसी भी पॉइंट के हिसाब से आप टॉर्क को देखो, टॉर्क की वैल्यू जीरो आनी चाहिए। पॉइंट कौन सा लोगे? वो जिससे हमारी कैलकुलेशंस आसान हो। यानी अगर मैं इस पॉइंट के अबाउट ही टॉर्क लेने लगूंगा तो एम जी का नीचे की तरफ होगा, एन वन इस तरफ होगा। मुझे एन वन तुरंत पता चल, पता चल जाएगा, लेकिन मुझे क्या एन वन पता करना है? नहीं, मुझे तो फ्रिक्शन की वैल्यू पता करने में इंटरेस्ट है, तो मुझे आई थिंक टॉर्क यहाँ से बैलेंस करना चाहिए। यहाँ से अगर मैं बैलेंस करता टॉर्क इस पर तो एन वन मुझे अभी नहीं पता है, तो क्यों मैं एन वन की कैलकुलेशन में जाऊँ? सबसे अच्छा पॉइंट है आई थिंक ये, इस पॉइंट के अबाउट टॉर्क बैलेंस करोगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। देखो एक टॉर्क इसके कारण ऊपर है, एक इसके कारण नीचे की तरफ इस दिशा में है, और ये इस तरफ, तो ये तो फोर्सेस हैं, इनके कारण टॉर्क कैसे होगा? फील करो, ये वाला एन टू इसे इस तरीके से घुमाने की कोशिश करेगा, एम जी इस तरफ लग रहा है तो एम जी इस तरफ घुमाने की कोशिश करेगा, फ्रिक्शन इस तरफ लग रहा है तो फ्रिक्शन भी इस तरफ घुमाने की इसे कोशिश करेगा। जो सेम तरफ घुमाने की कोशिश कर रहे हैं उनको आप एक तरफ क्लब करो, तो ऑपोजिट वाला दूसरी तरफ क्लब करो, दोनों को इक्वेट कर दो, आपको आंसर मिल जाएगा। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो।
इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी। सॉल्व करना शुरू करते हैं। सबसे पहली जो चीज़ लिख दूंगा वो एक्स डायरेक्शन में फोर्सेस बैलेंस। क्या मुझे वो लिखने की भी ज़रूरत है? एक काम करते हैं, हम डायरेक्ट टॉर्क बैलेंस करना शुरू कर देते हैं। हमारे पास वाई डायरेक्शन में जो फोर्सेज हैं, एफ वाई की अगर मैं बात करूं, वाई डायरेक्शन में देखो नीचे की तरफ एम जी लग रहा है, ऊपर की तरफ एन टू लग रहा है, और हमारे पास वाई डायरेक्शन में बस इतने ही फोर्सेज हैं। तो हमारे पास यहाँ से पता चल जाता है एफ वाई की वैल्यू ज़ीरो होनी चाहिए। इसका मतलब N two is equal to M G हमें पता चल चुका है। ऑलराइट, क्या मुझे फ्रिक्शन फोर्स की वैल्यू पता चल चुकी है? फ्रिक्शन का जो फोर्स है वो हो जाएगा म्यू टाइम्स एन टू, या फिर फ्रिक्शन का फोर्स या तो उसके बराबर होगा या उससे कम हो सकता है ना, तो ये चीज़ हमें याद रखनी है। तो इसकी वैल्यू आ जाती है mu times M G. Alright, bracket में लिख देता हूँ मैं, फ्रिक्शन की वैल्यू लेस देन और equal to mu M G हो सकती है। क्यों? क्योंकि कई बार मैं इसका वेरिएशन भी बताऊंगा जहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि फ्रिक्शन की मिनिमम वैल्यू कितनी होनी चाहिए, तो उसकी कंडीशन पे हम इसके ज़रिए पहुँचते हैं। अभी तो हमें इक्वेट करना है। ओके, अब हम टॉर्क बैलेंस करेंगे। Torque is equal to zero about about let say this is point A, तो ए के अबाउट में टॉर्क बैलेंस कर दूँ। देखो यहाँ पर एन टू हमें काउंटर क्लॉकवाइज घुमाने की इसको कोशिश कर रहा है। एन टू का डिस्टेंस कितना है? एन टू का देखो परपेंडिकुलर डिस्टेंस आपको लेना पड़ेगा। यहाँ से अगर आप टॉर्क देखोगे तो उसके लिए हमें ये वाला डिस्टेंस देखना पड़ेगा, N two into perpendicular distance, या फिर आप एन टू का इस तरीके से परपेंडिकुलर वाला कंपोनेंट निकाल लो और ये वाले डिस्टेंस का यूज़ कर लो, आप दोनों ही तरीके से कर सकते हो, आंसर सेम आने वाला है। यहाँ पर हमें अगर ये वाली लेंथ है एल, तो ये वाली लेंथ कितनी हो जाती है एल कॉस थीटा, तो ये वाली लेंथ भी हो जाती है एल कॉस थीटा। तो फोर्स है एन टू, डिस्टेंस है एल कॉस थीटा, हमारे पास आ जाता है N two into L cos theta should be equal to, friction के कारण इस तरफ फोर्स है तो ये इधर उधर घुमाने की कोशिश करेगा। अब फ्रिक्शन के कारण जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, देखो फ्रिक्शन फोर्स ऐसे जा रहा है, this is the perpendicular distance, तो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा F into L sine theta, ये वाली लेंथ कितनी है एल साइन थीटा, तो मैं लिख दूंगा फ्रिक्शन का force into L sine theta. और एम जी के कारण किस तरीके से फोर्स लग रहा है, देखो इधर लग रहा है, तो यहाँ पर एम जी को आप इस तरीके से ला सकते हो। ये वाला डिस्टेंस हमारे पास कितना हो जाएगा, देखो ये टोटल डिस्टेंस था हमारा एल कॉस थीटा, ये हो जाता है L cos theta divided by two, ये हो जाएगा plus M G into L cos theta divided by two. अब यहाँ पर मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि फ्रिक्शन सॉरी टॉर्क में हमेशा साइन थीटा नहीं होता है, कभी कॉस थीटा आता है, कभी कॉस थीटा बाई टू भी आ जाता है। हमेशा वो रटा रटा फॉर्मूला मत रखना, सब जगह sine theta sine theta sine theta कर देते, सारे कैंसिल हो जाते, आंसर गलत आ जाता। ओके, तो यहाँ पे हम पहले डिस्टेंसेस को भी मार्क कर देते हैं। Let's say this is This is L sine theta, this distance is L cos theta, और उसके बाद हमारे पास यहाँ पर ये हाफ डिस्टेंस भी है। एक्चुअली ये कॉस थीटा बाई टू नहीं है, ये कॉस थीटा बाई टू है, L cos theta divided by two. तो इसको भी हम इस तरीके से लिखेंगे। अब यहाँ पे आप देखते हो सारे के सारे एल इस तरीके से कैंसिल आउट हो जाते हैं, और अगर मैं यहाँ पे लिखूँ तो मेरे पास वैल्यू आ जाती है एफ इंटू कॉस थीटा से डिवाइड कर दो पूरी इक्वेशन को, तो ये आ जाता है F tan theta is equal to N two minus M G divided by two, क्योंकि कॉस थीटा को हमने डिवाइड कर दिया, हमारे पास ये इक्वेशन आ जाती है। अब देखो फ्रिक्शन की वैल्यू हमारे पास क्या आ जाती है, फ्रिक्शन का फोर्स जो था उसकी value should be less than equal to mu M G थी। अभी के लिए हम लिमिटिंग केस ले रहे हैं तो उसको मैं लिख दूंगा mu times M G tan theta is equal to N two की वैल्यू कितनी है, M G minus M G divided by two, तो इसकी वैल्यू हो जाएगी M G divided by two. यहाँ पर एम जी से एम जी इस तरीके से कट जाता है, हमारे पास वैल्यू हो जाती है mu tan theta is equal to one by two, या फिर हमसे टैन थीटा अगर पूछा है टैन थीटा, तो उसकी वैल्यू हो जाती है वन अपॉन टू म्यू। ये तो बहुत ही आसान सवाल था, ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर हमारे पास आ जाता है। लेकिन कई बार इसका वेरिएशन पूछ लिया जाएगा कि म्यू की मिनिमम वैल्यू बताओ कितनी होनी चाहिए, तो उसको किस तरीके से हैंडल करोगे। देखो हमारे पास फ्रिक्शन की वैल्यू आई थी म्यू एम जी, तो म्यू की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, जो required friction divided by M G, इससे ज़्यादा म्यू की वैल्यू होनी चाहिए, है ना। तो mu should be more than और इक्वल टू, यहाँ पर मैं लिख दूंगा वेरिएशन है, this is a variation, mu should be more than और equal to friction required divided by M G, correct. अब यहाँ पर फ्रिक्शन रिक्वायर्ड कैसे पता चलेगा, वो हमारे पास ये वाली वैल्यू थी, देखो वो यहाँ पर क्या था एफ टैन थीटा, यहाँ पे जो एफ था वो फ्रिक्शन रिक्वायर्ड था, तो उसकी वैल्यू आ जाती है M G divided by two tan theta, है ना। तो यहाँ से हमें पता चलता है this should be equal to और greater than mu is equal to M G divided by two tan theta divided by M G. यहाँ पे आप इसी को सिंप्लीफाई कर लोगे तो इसकी वैल्यू आ जाती है one upon two tan theta. आप यहाँ से भी इस चीज़ को समझ सकते थे कि फ्रिक्शन की मिनिमम वैल्यू इतनी होनी चाहिए, अगर उससे कम है फ्रिक्शन का कोफिशिएंट तो यहाँ से इस तरीके से स्लिप कर जाएगी, हमारे पास equilibrium नहीं होगा और इवेंचुअली लैडर ज़मीन पे धम से गिर जाएगी। equilibrium का ये वीडियो एक छोटा सा पार्ट था एक छोटे से crash course का, जिसमें हम एक महीने में दो दो घंटे की क्लासेस में कंप्लीट physics कवर करी है with all the important questions and all the concept. Link is in the description, उसको ज़रूर देखना। साथ में मेरे Vlogging Channel का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में, उसको भी ज़रूर सब्सक्राइब करो। हम मिलेंगे कंप्लीट crash course में या फिर अगले व्लॉग में।